आज मैं शेयर कर रहे हूँ आप लोगों के साथ ऐसी सबजी की रेस्पी जो बहुती स्वादिष्ट बनता है, मजेदार बनता है और ये खाने में बहुती टेस्टी लगता है तो चलिए रेस्पी देखते हैं हेलो दोस्तों श्वागते कांती जी किचन में तो आज मैं बना रही हूँ कटहल की सबजी तो यहां पर मैंने लिया है एक खड़ा कटहल जो वजन में एक किलो है और इसे मैं बहुत दिनों से इंतजार कर रही थी कि थोड़ा जब कटहल का साइज बड़ा हो जाता है जिसमें रेसे और बीज पढ़ जाते हैं उस कटहल का यह सबजी जब बनाई जाती है तो बहुत ही स्वाधिष्ट बनती है तो यह देखिए दोस्तों मैं इस कठल को चक्कु से काट रही हूँ चक्कु पे थोड़ा सा तेल और हाथ पे भी हलका सा तेल लगा लें और तब काटें यह देखिए इसके अंदर इधर से मैं दिखा हूँ कि काटने के बाद इसमें से जो सफेद सफेद दूद निकलता है यह देखिए काफी चिप चिपा होता है जहां भी लगता है हमाई चिपक जाता है तो हाथ पे और नाइफ पे चिपक जाता है तो तेल लगाने से आसानी से निकल जाता है और यह देखिए यह नाइफ से मैंने काट के लग किया है और अब ये बीच से काटेंगे तो इस तरह से न जब कठल जब भी खड़ा खरीते हैं तो ये काटने में बहुती दिक्कत होता है तो जो भाईया जी कठल बेच रहे थे वो खड़ा ही बेच रहे थे उनके पास काटने के लिए कोई चीज नहीं थ तो मैं खड़ा लेकर आ गई कठल और ये देखिए इस तरह से नाइफ से नहीं कठ रहा था तो अब हसुआ से काटे जा रहे हैं ये देखिए इसे कितने आसानी से इससे कट गया ना तो इसे हमारे तरफ तो हसिया बोलते हैं आपके तरफ क्या बोलते हैं मुझे कमेंट करक दोनों ही बहुत आसान हो गया है इस तरह से और इस पे भी ना हसुआ पे भी थोड़ा सा यह दिखिए सर्सों का तेल लगाना पड़ता है तो तेल जरूर हाथ में लगाए और नीचे अकबार होगा रहे भी छाले अगर इस तरह से कठल लाकर काट रहे हैं घर पे तो तो इस तरह से जो यह देखिए बीच वाला हाड वाला ब्राउन पार्ट है ना कठल में उसे निकाल देना होता है इसकी सबजी नहीं बनती है तो उसको निकालने के बाद से इस तरह से आपके उपर डिपेंड करता है बड़ा छोटा आप जैसा चाहें काट सकते हैं और काटन इसे उबाल करके भी बनाते हैं और कुछ लोग बिना उबाले बनाते हैं मैं भी यहाँ पे बिना उबाले ही बना रही हूँ तो यहाँ पे यह देखिए मैंने इस कटल की सबजी मैरिनेट करके बना रही हूँ थोड़ा अलग तरीके से तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम मीट मसाला दोस्तों पूरी तरह से बेजितेरियन होता है। मसाले में कोई नानवेश नहीं होता है तो यहां मेट मसाला डलने से उसवाद भड़ जाता है। इसका बहँती सब्सक्राइब है सब्सक्राइब बच चंबजी और एक चंबच हमने इसमे धनिया पौडर आधा चंबच गरम मसाला और एक चंबच इसमें कास्मीरी fps डालमिर्च। पेस्ट भी अड़ किया है और फिर सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इन सब्जियों को अच्छे से मिलाएंगे तो यहाँ पर अभी मैं चम्म से मिक्स कर रही हूँ और फिर से हाथ से इसको अच्छे से के कठल पे जिससे की मसाले कोट हो जाएं तो हाद से भी आप mix कर सकते हैं, मैं भी इसे एक बार हाद से अच्छे से mix कर लूँगी, और marinate करके आदे घंटे के लिए कठल को रख देंगे, इससे बहुती सब्ची का स्वाद तो बढ़ता ही बढ़ता है, बहुती टेस्टी बनती है, कलर भी बहुती अच्छे आएंगे, जब यह बनेंगे तो दोस्तों चलिए यहाँ पे हाद से इसको अच्छे से रब कर देते हैं, ताकि मसाले कठल पे अच्छे से लग जाएं, और ढग करके इसे साइड में रख देते हैं, और अब क्या करेंगे ना, कि यहाँ पे हम निकाल लेंगे थोड़े-थोड़े खड दो तीन लॉंग लिया है, थोड़ा सा सा जीरा, हाफ टीजपून और हाफ टीजपून जीरा लिया है, एक तेज पत्ता, तो यह सारे मसाले नम तड़के में डालेंगे, यहाँ पे तीन हरी लाची लिया है, तो लाची, काली और हरी का दो मुख खोल देंगे, ताकि इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छे से निकल कर आए, और चलिए अब गैस पे हमने एक साइड कूकर रख दिया है, गरम होने के लिए और उसमें डालेंगे सरसो का तेल, तो दो टेबल इस्पून मैंने उसमें तेल भी एड़ कर दिया है, ताकि यह अच्छे से गरम हो जाएं, तो चलिए, अब सबजी बनाना शुरू करते हैं, तो उसके लिए यहाँ पे देखिए, सरसो के तेल अच्छे से गरम करना है, आप जो भी आईल में कुकिंग करते हैं, उसमें आप बना सकते हैं, अच्छे से सरसो के तेल जब गरम हो जाता है, तो उसमें से जो सरसो के तेल का स तो निकल जाता है तब सब्जी का स्वाद अच्छा आता है और यह देखिए जब हमने इसमें मसाले अड़ किये हैं तो गैस का फ्लेम थोड़ा सामने धीमा कर दिया था ताकि मसाले जले नहीं और मसाले इसमें अच्छे से क्रेकल हो जाएंगे फ्लेवर अच्छे से आने रखा हुआ है और प्याज को बहुत बारीक नहीं काटना है दोस्तों रफली काटना है जिससे की वो भूनते भूनते ही गल जाता है प्याज तो यह देखिए और यहां पे न मैंने प्याज की क्वांटिटी थोड़ा ज्यादा ली है मैंने पांच बड़े साइज का तो प्याज आप लोग अपने सबजी के हिसाब से लीजिएगा तो यह देखिए अब इसमें न प्याज को गोल्डेन ब्राउन होने तक भूनना है तो चलिए अब इस तरह से चलाते हुए भून लेते हैं और गैस का फ्लेम यहां पे हमने मिडियम रखा हुआ है और उपर स धकन लगा देंगे और धक धक करके प्याज को भूनेंगे तो थोड़ा सा तीन से चार मिनट लगेगा प्याज लाल होने में और जैसे ही प्याज हलके से गोल्डेन ब्राउन हो जाएंगे तब हम इसमें अपना जो मेरिनेट किया हुआ कठल है वो एड करेंगे तो आप यह पे देख सकते हैं प्याज गोल्डेन ब्राउन हो गया है तो यहाँ पे ना मैंने बीच में गयस का फ्लिम हलका सा बढ़ाया था फिर धिमा कर दिया है ताकि प्याज जले नहीं और अब इसमें सबजियां एड करेंगे तो यह देखिए इसमें मेरिनेट किया हुआ कठल है आप चाहें तो देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट तरह का मैंने कठल की सबजी बनाई है और यह रेस्पी भी अलग है तो यहाँ पे ना कठल एड करने के बाद से जो मसाले थे बोल में उसे भी मैंने धो करके थोड़ा सा पानी के साथ डाल दिया है और मिक्स कर दिय है और अब इसे चलाते हुए भूनेंगे तो जितना अच्छे से भूनेंगे धीमे आज पर कठल और मसाले को उतना ही स्वाधिष्ट सबजी बनती है तो इस तरह से उपर से मैंने धकन रख दिया है और बीच बीच में चलाते रहेंगे और भूनते रहेंगे इस तरह से तो आप देख सकते हैं यह देखिए जब भी नीचे जो कूकर में मसाले चिपकें तो उसे इस तरह से छुडा लेंगे जिससे कि मसाले जलेंगे नहीं और गैस का फ्लेम लो टू मिडियम रखें उससे सबजियां जलेंगे नहीं और अच्छे से भून जाएंगे दोस्तों यह देखिए तो इस तरह से कठल को अच्छे से भून लेना है तो यह भूनने में ही काफी अच्छे से भून जाता है और इस तरह से जब भून करके अच्छे से सबजी पनाएंगे ना तो इसका स्वात काफी अच्छे से बढ़ जाएगा तो आप देख सकते हैं कठल काफी अच्छ से और मसाले भून चुके हैं ये देखिए तो भूनने में कम से कम तीन से चार मिनट लग जाता है दोस्तों तो इस तरह से न हमने कठल को भून लिया है अब इसमें ग्रेवी के लिए पानी एड़ करेंगे तो मैं यहाँ पे दोस्तों ग्रेवी वाली सबजी बना रही हूँ आप इस सबजी को कम ग्रेवी में बना सकते हैं या आप ड्राई भी बना सकते हैं तो यहाँ पे मैं थोड़ी चादा ग्रेवी वाली बना रही हूं तो इसके लिए मैंने इसमें पानी आइड कर दिया है और अभी भी मिक्स करने के बाद थोड़ा पानी मुझे कम लग रहा है तो थोड़ा सावर मैं पानी आइड करूंगी तो यह देखिए इस तरह से जब भी आप लोग कठल की सबजी बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा तो यह रेश्पी आप लोगों को कैसी लग रही है अगर आप लोगों को अच्छी लगती है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा तो देखिए दोस्तों इसको धकन बन करके और 4-5 सिटी लगाने के बाद से गैस का फ्लेम लोटू मिडियम कर दें और 10 मिनट और इसे धीमे आजपर पकाएं 10 मिनट बाद ही जब प्रेशर निकल जाए तब कुकर को ओपन करें तो ये देखिए अब सबजी पूरी तरह से पक चुका है ये देखिए चलिए मैं धकन खोल के दिखाती हूँ ये देखिए क्या कलर आया है नाइस बहुत ही अच्छा कलर आया है दोस्तों ये सबजी को पकने के बाद और इसमें से खुस्बू भी बहुत अच्छी आ रही है और ये देखिए मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ कि कितना अच्छे से कठल गल गया है अभी काफी गरम है छुने में गरम लग रहा है तो ये सबजी को अगर आप उबाल कर बना रहे हैं तो आप कड़ाई में भी बना सकते हैं दोस्तों मैंने बिनाव वाले बनाया था इसलिए इसे कुकर में बनाया है ताकि सबजी अच्छे से पक जाए इस तरह से जब सबजी पक जाने पर आप इसे बड़े बोल में ट्रांसफर करें और उपर से हरे धनिया से गार्निस करें और इसे रोटी, प्राठा, राइस किसी के साथ भी खा सकते हैं बहुती स्वादिष्ट सबजी बनती है दोस्तों तो इस तरह से बना करके आप लोग इंज्वाय करें और यदि मेरी रेस्पी अच्छी लगती है तो फ्रेंड और फैमिली में शेयर कर दें और मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो सस्क्राइब करना न भूलें थैंक यू